Hello everyone, welcome to Pocket Maths. हम आज स्टार्ट करने वाले हैं permutation and combination. ये पहला वीडियो है और इस वीडियो में हम खाली इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि आखिर हम ये permutation and combination में करने क्या वाले हैं। अच्छा, तो सबसे पहले मैं आप सबसे एक चीज़ पूछूँगा कि बचपन में जब हम मैथ्स का नाम सोचते हैं या कुछ भी मैथ्स के बारे में सोचते हैं तो हमको क्या याद आता है? हम मैथ्स में सबसे पहले क्या किया करते थे? हमने सबसे पहले मैथ्स में क्या सीखा था? नंबर्स, करेक्ट? हमने सबसे पहले नंबर सीखा था, हमने काउंटिंग सीखी थी, हमने गिनती सीखी थी, हमने देखा था कि भैया कोई भी चीज़ को कैसे काउंट किया जाता है, एक बुक, दो बुक, तीन बुक, चार बुक, कितनी भी किताबें हो सकती हैं, हम उनको काउंट करना सीखा करते थे। अब हम बड़े हो गए हैं लेकिन काउंटिंग हम भूले नहीं हैं, और हमारे काउंटिंग के अब तरीके बदल गए हैं। अब हम सिर्फ छोटी-छोटी चीज़ें नहीं काउंट करेंगे, अब हम बड़ी-बड़ी चीज़ें काउंट करने वाले हैं। तो हम आखिर permutation and combination में क्या करेंगे? हम काउंटिंग ही करेंगे, बट विदाउट एक्चुअली काउंटिंग। जो बचपन में हम टेक्निक्स यूज़ किया करते थे वन टू थ्री फोर, अब ऐसे नहीं काउंट करेंगे। अब हम कुछ टेक्निक्स यूज़ करने वाले हैं जिनके बेसिस पे हम चीज़ों को काउंट करेंगे। इस वीडियो सीरीज़ में मेरा यही काम है आपको सिखाना कि आखिर हम चीज़ों को कैसे काउंट कर सकते हैं विदाउट एक्चुअली काउंटिंग। तो इस पूरे, पूरी सीरीज़ में आप बार-बार सुनेंगे, जब भी कोई भी क्वेश्चन आएगा हम यही बोलेंगे इन how many ways, मतलब किसी भी चीज़ को करने के, किसी भी कार्य को करने के टोटल कितने तरीके हैं। In how many ways can you finish a job, in how many ways can you finish a task, in how many ways a number can be formed. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है ये जानना कि हम आखिर इस चैप्टर में how many ways का आंसर ढूँढने निकले हैं, हम काउंट करने निकले हैं। और ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है जेई पॉइंट ऑफ व्यू से। क्यों, देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट मेरा ये है कि ये एक ऐसा चैप्टर है जो बहुत इजी है, इसमें थ्योरी बहुत ज़्यादा नहीं है, बट ये कई बार ट्रिकी हो जाता है। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स गलती भी इसी में करते हैं, जबकि ये चैप्टर बहुत स्कोरिंग है। क्योंकि ये चैप्टर इजी है इसीलिए हम समझ बहुत आसानी से सकते हैं, हमें कॉमन सेंस अप्लाई करना है। ये चैप्टर एक ऐसा है जिसको हम रियल लाइफ से बहुत इजीली रिलेट कर सकते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे रियल लाइफ एग्जांपल्स के थ्रू हम pnc को रिलेट करेंगे, बट अभी के लिए आप ये समझिए कि ये चैप्टर बहुत स्कोरिंग है, क्योंकि इस चैप्टर में हम हमारी गलती करने का स्कोप जितना बढ़ता है, उसी के साथ साथ ये भी बढ़ता है, अगर हम चीज़ों को समझ अच्छे से चुके हैं तो हम गलतियाँ बिल्कुल नहीं कर सकते। हम गलतियाँ तभी करेंगे जब हम चीज़ों का कंसेप्ट अच्छे से नहीं समझे हैं। अगर हम कंसेप्ट अच्छे से समझ गए हैं तो there is no scope of committing any mistakes. तो ये चैप्टर उस पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी स्कोरिंग हो जाता है। मैंने जैसा आपको बताया काफ़ी कम थ्योरी है, थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, बट उसी लिमिटेड थ्योरी के एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं। Just because of this reason, this reason many students find it very difficult. कई बच्चे इस चैप्टर को बहुत कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, कई बच्चे इसको बहुत डिफिकल्ट समझने लगते हैं जस्ट because उसकी थ्योरी को वो सोचते हैं कि हम अप्लाई कैसे करें सर। तो एप्लीकेशंस बहुत सारे हो सकते हैं, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं, बट उसको बेसिक सॉल्व करने का मेथड वही है। तो मेरा ये टारगेट रहेगा कि मैं आपके बेसिक क्लियर कर दूँ। मैं अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर कर पाया तो आप डेफिनेटली उन, आपके सामने मैं कितना भी कठिन क्वेश्चन ले आऊँ, आप बहुत इजीली उन क्वेश्चंस में उस बेसिक थ्योरी को अप्लाई करके आंसर ला, ला सकेंगे। और चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है, वो ये है बच्चों कि ये एक गेटवे टू द प्रोबेबिलिटी है। हम प्रोबेबिलिटी में कई बार pnc के कंसेप्ट यूज कर सकते हैं। प्रोबेबिलिटी में बहुत बार ज़रूरत पड़ती है कि आपको ये बताना है कि what is the probability of occurrence of this event. अब जो टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स है शायद उसमें पर, permutation and combination का कंसेप्ट लगे। अब जो आपको निकालना है कि total number of favourable outcomes कितने हैं, उसमें शायद permutation and combination का कंसेप्ट लगे। तो permutation and combination के कंसेप्ट, कई सारे कंसेप्ट्स हमारे प्रोबेबिलिटी में लगेंगे, इसीलिए गेटवे फॉर द प्रोबेबिलिटी है। इसी के साथ साथ ये जानना जरूरी है कि आखिर बच्चे गलती क्या करते हैं, what are the common mistakes. सबसे पहली गलती तो बच्चे ये करते हैं कि वो लोग सबसे ज़्यादा फॉर्मूला ड्रिवन अप्रोच यूज़ करते हैं। वो सोचते हैं कि अगर ये केस आया तो हम ये चीज़ यूज़ करेंगे, ये केस आया तो ये यूज़ करेंगे। हर चीज़ को शॉर्टकट में ले जाना चाहते हैं, जिस चक्कर में आप लोग कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हमको तो लगा था ऐसा अप्रोच होगा। जिसको बोला जाए अगर आसान भाषा में मैं बोलूँ तो कई बार तुक्के भी मार देते हैं यार हमको लग रहा है कि ऐसा हो सकता है बट वैसा नहीं होगा। ये अभी आपको जो मैं ऐसा वैसा बोल रहा हूँ, अभी मैं इसका ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि जब हम चैप्टर पढ़ेंगे तब अपने आप समझ आएगा। तो सबसे बड़ी गलती बच्चे क्या करते हैं कि बेसिक पे ना जाके बेसिक को वो लोग क्रॉस कर देते हैं कि नहीं हमको बेसिक से कोई मतलब नहीं है, डायरेक्टली फॉर्मूले रटेंगे। एन ऑब्जेक्ट्स को अगर, अगर एन ऑब्जेक्ट्स को एन एम लोगों में बांटना है तो कैसे बांटे, तो उसके लिए भी कोई फॉर्मूला रट लिया। अरे हमको क्या करना है, हमको केवल बेसिक देखने हैं। अगर हमारे बेसिक्स क्लियर हैं तो हम इजीली चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे और समझ पाएंगे।
दूसरी गलती क्या होती है बच्चों से, वो अलाइक और डिस्टिंक्ट के बीच में डिफरेंस नहीं समझ पाते, उस चक्कर में वापस से वो फॉर्मूले गलत लगाते हैं। फिर रिपीटेशन अलाउड है या नहीं है, इसमें कई बार बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाते हैं। तो मेरा ये टारगेट रहेगा मैं आपको इजी वे में समझा सकूँ ताकि आप ये बेसिक गलतियाँ बिल्कुल ना करें, आप इनके बीच के जो डिफरेंसेस हैं ये अच्छे से समझ सकें, कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये टारगेट अपना रहेगा इस कोर्स के एंड तक कि हम ये चीज़ पूरी अचीव कर पाएँ। तीसरी जो सबसे बड़ी गलती होती है वो होते हैं डुप्लीकेशन ऑफ केसेस। अगर आपको मैं बोलूं कि आपको निकालना है find the number of ways in which a task can be completed, बच्चे क्या करेंगे, उसमें केस वन बनाएँगे, केस टू बनाएँगे, वो ये भूल जाएँगे कि कुछ केसेस ऐसे होंगे जो इसमें भी उनने काउंट कर लिए, कुछ इनमें भी काउंट कर लिए। वो भी मैं आगे आपको जब चैप्टर पढ़ाऊँगा तो आपको कई सारे एग्जाम्पल्स दूँगा जिसमें आप लोग बहुत हाई प्रोबेबिलिटी के साथ डुप्लीकेशन ऑफ केसेस करेंगे। तो हमको ध्यान रखना है कि हमारे केसेस डुप्लीकेट ना हो, हम थोड़ा सा कॉमन सेंस अप्लाई करें। अगर हमने किसी चीज़ को एक बार में काउंट कर लिया है तो हम मेक श्योर करें कि दूसरी बारी में हम उसको काउंट नहीं कर रहे हैं। फिर एक और गलती जब इसी डुप्लीकेशन ऑफ केसेस में आती है, वो इसीलिए आती है बच्चों क्योंकि बच्चे ये नहीं समझ पाते कि आखिर सिलेक्शन और अरेंजमेंट के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या है। हम जब तक फॉर्मूले लगाते रहेंगे शायद हम इस चीज़ में कंफ्यूज होते रहेंगे, बट हम उसको आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर सिलेक्शन क्या है, अरेंजमेंट क्या है, ताकि ये हमारा जो डुप्लीकेशन है ये डुप्लीकेशन हम ना करें। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस पूरी वीडियो सीरीज़ के एंड तक हम ये सारी गलतियों को हटा सकें, हम सारे बेसिक कंसेप्ट समझ सकें और उन बेसिक कंसेप्ट्स के बेसिस पे हम बड़े से बड़ा सवाल, हम आईआईटी के एडवांस के क्वेश्चंस हों चाहे JEE Mains के क्वेश्चंस हों, मेंस एडवांस हर टाइप के क्वेश्चंस करेंगे। और उम्मीद करता हूँ ये चैप्टर आप लोगों का बहुत ईजी वे में, फ्री फ्लोइंग वे में आप लोग जेईई के क्वेश्चंस निकाल सकें। Thank you so much.